तो आईए दैन्स से पहरे थोड़ी सी बॉम अप करते हैं जिस तरह से वीडियो में दिखाया जा रहा है और अब अपना स्टेप शुरू करते हैं आज का स्टेप जो है हमारा उसका फुट वर्क कुछ इस तरह है आप पहले सिंपल पोजिशन में खड़े हो जाए जिस तरह से वीडियो में दिखाया जा रहा है और उसके बाद अपने राइट फुट को लेफ्ट लेग के क्रॉस करना है कुछ इस तरह और लेफ्ट फुट को राइट लेग से क्रॉस करना है कुछ इस तरह तो आईए इसको काउंटिक बे करते हैं 5,6,7,GO 1,2,3,4,5,6,7,8 अण नाव इसका हैंड वर्क हैंड वर्क करने के लिए हमें अपने दोनों हाथ को क्रॉस करना है जब हम सिंपल पोजिशन में खड़े हैं और जब हम अपना पैर क्रॉस करेंगे तो हम अपने हैंड खोल लेंगे कुछ इस तरह तो आईए इसको counting पर करते हैं 5, 6, 7, go 1 2 3, 4 5 6, 7 and 8 8, 7 6, 5 4 3, 2 and 1 okay, so now it's our second step second step को करने के लिए सबसे पहले आप दोनों legs को join करके कुछ इस था से खड़े हो जाईए उसके बाद अपना right leg left leg से separate करते हुए दुबारा left में join करके उसके बाद left leg को right सेपरेट करके right में join करना है तो आईए इसको अब counting पर करते हैं 5, 6, 7 and go 1 2, 3 and now it's our handwork basically आप इस सेप के साथ कोई भी handwork कर सकते हैं लेकिन अगर आप इस handwork को follow करना चाहते हैं तो आप इसको भी कर सकते हैं okay so let's start 5, 6, 7, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 2 and 1 so now our third step हमारा third step कुछ इस था से होगा जब आप अपना right leg left की तरफ cross करेंगे तो left leg में हलका सा tap आएगा कुछ इस तरह और same way में आप left side करेंगे तो आईए इस step को counting के साथ करते हैं 5, 6, 7 and go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 और इसी तरह left side 5, 6, 7, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 अब हम इसको hand work के साथ complete करते हैं right side का hand work कुछ इस तरह से होगा आप अपने left arm को इस तरह से और right arm को round में घुमाते हुए वापिस लाएंगे ओके, so let's do on counting 5, 6, 7 and go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 ओके, so now left turn left side करने के लिए आपको अपने हाथ को फिर इस तरह से रखना है और दूसरी आम को इस तरह से घुमा कर लाना है okay, so let's start on counting 1, 2, 3, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 okay, so now all steps together okay, so let's start from our first step till last 5, 6, 7, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 6, 7, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 and 1 now our third step 5, 6, 7, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1 okay, everyone आप सभी इन स्रेप्स के घर पर टैक्टिस करते रहेगा और स्वस्त रहेगा और स्वक्चित रहेगा thank you